नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। मैं हूं आपके साथ विपिन कुमार शर्मा और इस क्लास में हम पढ़ रहे हैं राजस्थान का करंट अफेयर्स, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका, जो कि राजस्थान सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रकाशित की जाती है। तो शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सबसे पहली और सबसे बड़ी न्यूज आजकल क्या चल रही है, भगवान श्री देवनारायण की जयंती पर अवकाश घोषित किया गया है। ये न्यूज बहुत ज़्यादा बड़ी इसलिए भी हो गई है क्योंकि प्रधानमंत्री यहाँ का दौरा करने वाले हैं, जहाँ इनका जन्म स्थान रहा, जहाँ से संबंधित है, यानी कि आसींद भीलवाड़ा, उसके आसपास आप प्रधानमंत्री का दौरा होने वाला है, इसलिए भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही पहले मानगढ़ धाम के बारे में मैंने कहा भी था आपको कि जब मानगढ़ धाम से संबंधित न्यूज आई थी तो प्रधानमंत्री ने वहाँ दौरा किया और उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा भी गया था किस एग्जाम में, जो कि वनपाल वनरक्षक वाला था उस टाइम पे। ऐसे ही अब ये घटना इंपॉर्टेंट है तो आप इसको भी और देवनारायण लोक देवता के बारे में जो भी खास खास चीज़ें हैं वो भी आपको पढ़ लेनी चाहिए, हो सकता है किसी एग्जाम में पूछी जाए। अब आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज की तरफ। ये है राज्य सरकार की ओर से प्रस्तावित विधेयकों पर हितधारकों के साथ चर्चा की गई। कुछ नए विधेयक आने वाले हैं। अब जो विधानसभा का सत्र चल रहा है, बीच में अभी ब्रेक लिया हुआ है, मैंने आपसे कहा था कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर थोड़ी सी छुट्टियां चल रही हैं, जैसे ही सत्र वापस शुरू होगा तो कुछ नए विधेयक उसमें आने वाले हैं। जैसे कि एक दो विधेयक के नाम लिखे हुए हैं, राजस्थान निजी शिक्षण संस्थान विनियामक प्राधिकरण विधेयक दो हज़ार तेईस और the Rajasthan Institute Control and Regulation Bill दो हज़ार तेईस, ये प्रस्तावित है। तो अगर ये पेश होते हैं विधानसभा में तो इनके बारे में डिटेल में हम जानकारी तब इकट्ठी करेंगे। अगले पेज पर बढ़ते हैं। यहाँ है दो मेडिकल कॉलेजों में पीजी के लिए एक सौ बासठ नई सीटें और यहाँ जैसलमेर में मरु महोत्सव अब शुरू होने वाला है तीन से पाँच फरवरी तक। थार महोत्सव पूछा जा चुका है, अब मरु महोत्सव कब हो रहा है जैसलमेर में और कहाँ, मतलब कहाँ हो रहा है जैसलमेर में और कब हो रहा है, तीन से पाँच फरवरी दो हज़ार तेईस को। अगले पेज पर हम देख रहे हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध पेंशन, जिसमें भूतपूर्व सैनिक और वीरांगनाओं से प्रमाण पत्र मांगे गए। यहाँ है विश्वविद्यालयों में हाजिरी की मॉनिटरिंग हो तो शिक्षा शिक्षा उच्च शिक्षा राज्य मंत्री जो हैं उन्होंने राजस्थान उच्चतर शिक्षा परिषद की बैठक में ऐसा कहा। और अंबेडकर डी बी टी योजना क्या है योजना, इस योजना को वापस देखेंगे। और इधर निरोगी राजस्थान योजना, इस योजना के बारे में भी समझेंगे, जिसमें कहा गया है कि मरीजों की सुविधा के लिए अस्पताल को वित्तीय अधिकार दिए जाएं और औद्योगिक प्रोत्साहन शिविर इकतीस जनवरी से। आखिरी पेज पर है कि वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना, अब इस योजना में उदयपुर से एक ट्रेन रवाना हुई है, कहाँ के लिए, कामाख्या के लिए। पहले ट्रेन रवाना हुई थी जयपुर से, फिर रवाना हुई थी जोधपुर से, कई बार जोधपुर से रवाना हुई है, फिर रवाना हो चुकी है अजमेर से, और अब एक चौथा शहर है कौन सा, उदयपुर से भी ट्रेन रवाना हो चुकी है। और यहाँ I am शक्ति उड़ान योजना के बारे में बताया गया है कि इसके जो दूसरा चरण था उसका लक्ष्य रखा गया है एक करोड़ पैंतालीस लाख महिलाओं और किशोरियों को सैनिटरी नैपकिन वितरित की जाए, जिसका अट्ठानवे प्रतिशत जो है पूरा हो चुका है।
तो अब शुरुआत सबसे पहले लोक देवता देवनारायण जी की एक हज़ार एक सौ ग्यारहवीं जयंती, उसके बाद फिर होगा मरु महोत्सव दो हज़ार तेईस, फिर अंबेडकर डी बी टी वाउचर योजना और फिर चौथा निरोगी राजस्थान अभियान। एक है निःशुल्क निरोगी राजस्थान योजना और आज जो हम पढ़ रहे हैं वो है निरोगी राजस्थान अभियान। करते हैं शुरुआत सबसे पहले लोक देवता देवनारायण जी की एक हज़ार एक सौ ग्यारहवीं जयंती। कौन सी? आजकल आप जो भी न्यूज़पेपर देख रहे होंगे उन सब में एक हज़ार एक सौ ग्यारहवीं जयंती लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन इसको लेके एक विवाद की स्थिति है। अब वो स्थिति क्या है जब डिटेल में देखेंगे तब मैं बताऊंगा। तो संदर्भ क्या है, अभी राज्य सरकार द्वारा इनकी जयंती के अवसर पर सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई। पहले ये ऐच्छिक था, यानी कि कोई चाहे तो कर सकता है, जिला प्रशासन कर सकता है या राज्य सरकार की इच्छा पर डिपेंड था। अब ये सार्वजनिक अवकाश कर दिया गया है, यानी कि देवनारायण जी की जिस दिन जयंती होगी उस दिन राज्य में अवकाश की घोषणा कर दी गई है। इनका थोड़ा सा हम जीवन परिचय जान लेते हैं क्योंकि लगातार चर्चा में है तो पूछे जाने की संभावना बनती है। जैसे कि जन्म कब हुआ, तो विक्रमी संवत तेरह सौ और जो अंग्रेजी कैलेंडर है ग्रेगोरियन कैलेंडर उसके हिसाब से एक हज़ार दो सौ तैंतालीस ईस्वी, यानी कि बारह सौ तैंतालीस ईस्वी। अब यही वो कारण है जिसमें आप भ्रमित हो सकते हैं कि अगर इस डेट को या इस डेट को, जो कि एक ही बात है, केवल कैलेंडर अलग है, इसको अगर हम सही मान लें तो एक हज़ार एक सौ ग्यारह कैसे हो जाएंगे वर्ष, यानी कि एक हज़ार एक सौ दस वर्ष कैसे हो जाएंगे और एक हज़ार एक सौ ग्यारहवीं जयंती संभव ही नहीं है। लेकिन ये जो दो, दोनों डेटा हैं ये कहाँ लिखे हुए हैं, राजस्थान बोर्ड की जो टेंथ क्लास की बुक है इतिहास वाली, उसमें यही लिखा हुआ है कि बारह सौ तैंतालीस के आसपास इनका, ऐसा लिखा हुआ है बारह सौ तैंतालीस, लगभग बारह सौ तैंतालीस लिखा हुआ है कि तब इनका जन्म हुआ था, इसलिए हमने वहाँ से ये लिया है। लेकिन अगर आप इंटरनेट पर देखेंगे या फिर आजकल के न्यूज़पेपर में देखेंगे तो उन सब में ये लिखा हुआ है, यानी कि एक हज़ार एक सौ ग्यारहवीं जयंती या प्रकटोत्सव या कहीं प्रकाशोत्सव, ये सब लिखा हुआ है। इस आधार पर जो इनका बर्थ ईयर है वो क्या होना चाहिए, नौ सौ अड़सठ, ये तो विक्रमी संवत, और जो अंग्रेजी कैलेंडर है उसके हिसाब से नौ सौ ग्यारह ईस्वी। तो आपको अब ध्यान रखना है, आपके ऑप्शन में जिस तरह की चीज़ आए उस तरह से आपको क्वेश्चन अटेंड करना है। ये बात क्लियर है कि दोनों नहीं आएंगे ऑप्शन में एक साथ, और अगर दोनों एक साथ आते हैं तो सीधी सी बात है वो क्वेश्चन विवादित होगा, डिलीट जरूर होगा, क्योंकि राजस्थान बोर्ड की क्लास में लिखा हुआ है बारह सौ तैंतालीस ईस्वी।
या विक्रमी संवत तेरह सौ। तो इसके आधार पर मैंने यही लिखा है, लेकिन अब जो आप देख रहे हैं न्यूज में सब यही है, इंटरनेट पर भी यही है, तो आपको ये भी याद रखना है और ये भी याद रखना है। पिता का नाम क्या? तो सवाई भोज, जो कि बगड़ावत कुल के एक नागवंशीय गुर्जर थे। माता का नाम सेडू गुर्जर, पत्नी का नाम पीपल दे, जो किनकी पुत्री थी? जयसिंह देव, जो कि परमार वंश से संबंधित हैं। इनके बचपन का नाम था उदय सिंह, घोड़े का नाम लीलागर। देह त्याग कहाँ की इन्होंने? तो देवमाली या देहमाली स्थान जो कि अजमेर के व्यापार के पास है। और मेला कब लगता है? तो भाद्रपद शुक्ल षष्ठी तथा सप्तमी को देवनारायण जी का मेला लगता है। एक इस बार आर एस के मेन एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था हिंदी वाले पेपर में, जहां शब्द युग्म होते हैं यानी कि समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द होते हैं, तो वहां यही पूछा था कि षष्ठी और षष्ठी इन दोनों में क्या अंतर है, यानी कि इन दोनों का अर्थ आपको क्या भिन्नता है अर्थ में वो बताना था। तो आप भी बताएं कमेंट्स में, षष्ठी और षष्ठी। तो ऐसे छोटे छोटे शब्द जहां भी आए तो आप थोड़ा ध्यान से पढ़ें, ऐसी चीज़ें शब्द युग्म में शब्द भेद में पूछ ली जाती है, तो आप इसका बताएं मुझे अंतर क्या है। अन्य इनके बारे में खास जानकारी क्या है कि पिता की मौत का बदला लेने हेतु इन्होंने भिनाई के ठाकुर से युद्ध किया और उसको पराजित किया, उसको मार दिया। ये गायों के रक्षक लोक देवता के रूप में प्रसिद्ध हैं और इनके प्रमुख अनुयायी कौन है? तो गुर्जर समुदाय के लोग इनके अनुयायी है। और गुर्जर भूपों द्वारा जंतर नामक वाद्य यंत्र पर देव जी की फड़ गाई जाती है, जो कि सबसे लंबी फड़ मानी जाती है। कहा जाता है कि हर रात अगर तीन पहर तक इसे गाएं तो इसे पूरी होने में लगभग छः महीने लगते हैं। एक खास बात यह है कि यही ऐसे पहले लोक देवता हैं जिनके नाम पर डाक टिकट जारी की गई और कब? वर्ष दो हज़ार दस में पाँच रुपए का डाक टिकट जारी किया गया था। अगली न्यूज है मरु महोत्सव, जो कि कब से कब आयोजित होने वाला है? तीन से पाँच फरवरी, और कहाँ? जैसलमेर में। आयोजक कौन है? तो पर्यटन विभाग राजस्थान और जिला प्रशासन जैसलमेर दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से आयोजन किया जाएगा। फिर अगली योजना है अंबेडकर डी बी टी वाउचर योजना, जिसकी घोषणा की गई थी बजट में, कब? दो हज़ार इक्कीस बाईस के में। और उद्देश्य क्या है इस योजना का? कि ऐसे बच्चे जो घर से बाहर रहकर पढ़ रहे हैं, घर से दूर रहकर पढ़ने वाले, जो राजकीय विद्यालयों में अध्ययनरत विद्यार्थी हैं, उनको आर्थिक सहायता देना। किस विभाग द्वारा संचालित है? तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा योजना का संचालन किया जाता है। योजना का विवरण क्या है? प्रतिवर्ष अधिकतम दस माह तक दो हजार रुपये प्रति माह विद्यार्थियों को दिए जाएंगे और ऐसा अधिकतम पाँच वर्षों तक किया जाना संभव है। कौन कौन से वर्ग लाभान्वित होंगे? तो S C, S T, O B C, E W S, M B C तथा अल्पसंख्यक वर्ग के जो छात्र हैं उनको लाभ दिया जाएगा। अगली योजना है निरोगी राजस्थान अभियान, जो कब से शुरू हुआ? अठारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से। उद्देश्य क्या है? राज्य के समस्त नागरिकों की स्वास्थ्य समस्याओं का निवारण करना।
यहाँ आप लोगो देख पा रहे हैं। उद्देश्य क्या है? निरोगी राजस्थान, समृद्ध राजस्थान, ये इसका मोटो है, यानी कि ध्येय वाक्य है, ये भी आपको याद रखना है। विशेषताएं क्या है योजना की, यानी कि योजना क्या है, तो इस योजना में दो स्वास्थ्य मित्र चुने जाते हैं। स्वास्थ्य मित्र अपनी इच्छा के अनुसार, यानी कि कोई वॉलंटियर होते हैं जो स्वास्थ्य की देखरेख करते हैं समाज की, उनमें एक महिला और एक पुरुष, दो एक इस तरह से, मतलब दो होंगे, एक महिला और एक पुरुष। और एक किस स्तर पर? प्रत्येक राजस्व गांव, यानी कि आप सामान्य भाषा में कह सकते हैं प्रत्येक गांव और शहरी वार्ड में एक एक, यानी एक महिला और एक पुरुष स्वास्थ्य मित्र का चयन किया जाएगा और उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा। ये स्वास्थ्य मित्र जनता को चिरंजीवी स्वास्थ्य शिविरों में भाग लेने और स्वस्थ रहने के लिए जागरूक करने के लिए प्रेरित करेंगे। कहने का मतलब ये है कि जो भी स्वास्थ्य मित्र होंगे बस सौ, आ, आ, समाज की स्वास्थ्य की बेहतरी के लिए काम करेंगे, यानी कि जनता में जागरूकता पैदा करेंगे। फिर आज का हमारा क्वेश्चन, हाल ही में राज्य सरकार द्वारा लोक देवता देवनारायण जी की जयंती पर सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया है। इस वर्ष इनकी कौन सी जयंती मनाई जा रही है? एक हजारवीं, एक हजार एकवीं, एक हजार एक सौ एकवीं या एक हजार एक सौ ग्यारहवीं? मैंने जानबूझ के क्वेश्चन रखा है, विवादित प्रश्न है, लेकिन ऑप्शन से कोई विवाद पैदा नहीं हो रहा है। इसके चार ऑप्शन ऐसे हैं जिसमें कोई भ्रम की स्थिति नहीं है, लेकिन वहां विवाद जरूर हो सकता है जब नौ सौ अड़सठ विक्रमी संवत और तेरह सौ विक्रमी संवत दोनों एक साथ ऑप्शन में है, या फिर नौ सौ ग्यारह ईस्वी और बारह सौ तैंतालीस ईस्वी दोनों एक साथ ऑप्शन में है, क्योंकि कुछ मान्यता के अनुसार ये सही है, कुछ के अनुसार ये सही है। राजस्थान बोर्ड की किताब में ये है और विकिपीडिया पर, गूगल पर या और भी जो न्यूज़पेपर में उन सब में ये आ रहा है। वही सेम यहाँ है, केवल विक्रमी संवत और उसका फर्क है। इसलिए आप दोनों तिथियां याद रखें, इसीलिए मैंने क्वेश्चन रखा है ताकि भ्रम की स्थिति ना हो तो आपको सारी चीज़ें एक साथ याद हो जाए। तो यहाँ समाप्त होती है आज की क्लास। अब मिलते हैं कल अगले न्यूज़ के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।